Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Allahabad University की तरफ से जारी नए नोटिफिकेशन के विषय में, जो कि 12 अगस्त को जारी किया गया है। इसमें कुछ पद हैं जिसमें डायरेक्ट आपके इंटरव्यू कंडक्ट कराए जा रहे हैं। हम उन पदों को देखेंगे और ये भी देखेंगे कि उसके क्वालिफिकेशन को क्या मांगा हुआ है। यदि आप सब इच्छुक हों तो आप जाकर इंटरव्यू दे सकते हैं। आइए हम देखते हैं डिटेल से। उससे पहले एक चीज़ आपको और बता दूँ, यदि आपको पीडीएफ चाहिए जो नोटिफिकेशन आया है तो टेलीग्राम पर है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और अपने से अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो Allahabad University की मेन साइट पर जाइए, वहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, वहाँ से चीज़ों को आप अच्छे से देख सकते हैं। आइए देखते हैं, हम आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि Allahabad University की तरफ से ये जारी किया गया है नोटिफिकेशन। और ये जो पहला पद है वो है आपका नर्सिंग ऑफिसर मेल, मतलब सिर्फ इसमें मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, जो पहला पोस्ट है। और इसका इंटरव्यू ही है डायरेक्ट, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि इसमें सिर्फ इंटरव्यू है। उनतीस आठ दो हज़ार तेईस यानी उनतीस अगस्त को आपका इंटरव्यू कंडक्ट होना है, सुबह दस बजे से है। और अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन है और आप इच्छुक हैं, चाहते हैं वहाँ जाना, तो आप जाकर इंटरव्यू को देख सकते हैं। आइए हम इसके कुछ चीज़ों को देखते हैं जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, आपको जानने चाहिए। सबसे पहले बात करना है एज की, कि एज आपकी क्या होनी चाहिए। थर्टी फाइव ईयर होनी चाहिए एज, ठीक है। और एक चीज़ और जान लीजिए कि जो एस सी, एस टी और ओ बी सी कैंडिडेट हैं या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, जो भी आपको छूट मिलती है हर एक में, वैसे ही इसमें भी मिलेगी। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो भी छूट मिलती है वो आपको मिलेगी एज में। आगे हम देखते हैं आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें कि आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। आपको सबसे पहले तो टेन प्लस टू यानी बारहवीं की आपने परीक्षा जो है साइंस स्ट्रीम से पास करी हो, टेन प्लस टू होना चाहिए, साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए। और सेकंड क्या है, बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसमें, तो इन नर्सिंग, या आपके पास three year diploma in nursing या G N M from a recognized university, uh, sorry institution या authority with a minimum of two year experience in nursing in a, a reputed hospital और क्लिनिक, ये होना चाहिए आपके पास। या तो डिप्लोमा हो या तो बैचलर डिग्री हो नर्सिंग की चलेगा, या जिसको जी एन एम भी कहते हैं वो अगर आपके पास है तो चलेगा, होना चाहिए। उसके बाद है आपका कि registration with nursing council of India या स्टेट, ये तीनों चीज़ें अगर आपके पास हैं, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है आपके पास, तो आप इंटरव्यू दे सकते हैं। इसके लिए क्या करना होगा, जितनी भी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं ये सभी आपके पास डॉक्यूमेंट रेडी होने चाहिए, ओरिजिनल कॉपी होनी चाहिए क्योंकि ये इंटरव्यू है। उसके बाद कर, बात कर लेते हैं सैलरी की। आपको उसमें सैलरी क्या मिलेगी, तो उसमें फिक्स्ड मंथली आपकी सैलरी अभी रखी गई है जिसमें है आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, पच्चीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ दिए जाएंगे।
दूसरी बात ये बात कर लें कि क्या आपको कितने परमानेंट ये है या अस्थाई है, स्थायी, इसके विषय में जानेंगे। तो फ़िलहाल ये जो है आपका एक्सटेंड होगी वैकेंसी सिक्स मंथ के तक के लिए पहले आप रहेंगे। उसके बाद लिखा हुआ है मे बी एक्सटेंड, मतलब अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है, जैसा भी रहेगा, उसके बाद आपकी वैकेंसीज को मतलब आपके उनके कार्यकाल को जो है एक्सटेंड कर दिया जाएगा। देखिए ऐसा हमेशा होता है, एक बार अगर आप चले गए तो एक्सटेंड होती रहती हैं चीज़ें। अब परमानेंट अगर अगर आप कहीं कुछ कर नहीं रहे हैं तो बेहतर है कि आप जाइए, इंटरव्यू दीजिए, और अगर इसमें होता है तो बेहतर है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और आपको जाना कहाँ पर है इंटरव्यू के लिए, तो आपको सारी चीज़ें पहले मैंने जैसे बताया कि आपको ओरिजिनल कॉपी होनी चाहिए, जो भी आपकी हैं, जो उसमें क्वालिफिकेशन मांगे वो सारी चीज़ें होनी चाहिए। हो सके तो एक आप रेज्यूम बनवाइए, जिसको बायोडाटा कहते थे पहले, रेज्यूम जानते होंगे आप सब लोग, वो भी आप बनवा लीजिए एक, ठीक है। अपडेटेड रेज्यूम लिखा हुआ है। And two passport size photograph होने चाहिए, ठीक है। और उनतीस को होगा, कहाँ होगा, तो यूनिवर्सिटी के गेस्ट हाउस जो है वहीं पर होगा। इनके पूरे जितने भी लगभग इंटरव्यू होते हैं वो वहीं पर ही कंडक्ट होते हैं। तो ये रही बात नर्सिंग के लिए, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। आपकी भी कोई क्वेरी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेंगे, आपको बता दिया जाएगा। आइए हम देखते हैं दूसरे पोस्ट के विषय में कि वो क्या है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं दूसरे पोस्ट के विषय में, तो यहाँ पर ये है कि आपका अर्ली चाइल्डहुड फैसिलिटेटर की वैकेंसी है। देखिए जो एक टीचर होता है, फैसिलिटेटर होता है, इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। टीचिंग में सिर्फ आपको टीचिंग करनी होती है, इसमें क्या होता है आपको फैसिलिटीज़ देनी होती है। मतलब इसका मतलब ये अनुदेशक होता है, सहायक होता है। मतलब आप जो भी बच्चे होंगे उनको पढ़ाने के लिए आपको सिर्फ टीचिंग नहीं करनी है, उनको हर एक चीज़ की प्लानिंग करनी है, आपको ऐसी एक्टिविटी करानी है कि वो उससे सीखे, खुद से सीखें, ठीक है। सिर्फ आपको अपनी तरीके से नहीं पढ़ाना है टीचर के तौर पर। ये सारी चीज़ें होती हैं। ख़ास तौर से इसमें बीएड कैंडिडेट को जो है मौका दिया जा रहा है। अगर आपने बीएड किया है तो आप जा सकते हैं। आइए देखते हैं पहले इसका जो इंटरव्यू है वो अट्ठाईस तारीख को होने वाला है, ठीक है। दस बजे से होगा, मॉर्निंग से, मॉर्निंग में ही है सभी इसके। और इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन और एज क्या मांगी है उसको हम देखते हैं। तो आप एज देखेंगे पैंतीस वर्ष होना चाहिए। इसी तरीके से इसमें भी छूट है, जैसे S C, S T, O B C और फिजिकल कैंडिडेट हैं, मतलब जो हैंडीकैप होते हैं और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से हैं आप, तो आपको छूट मिलेगी। उसके बाद है एसेंशियल क्वालिफिकेशन में देखिए पहला क्या है, bachelor degree in any stream, किसी भी स्ट्रीम से आप हो, साइंस से हो, B A, B com, B S C, कुछ भी आपने किया हो वो चलेगा आपका। उसके बाद सेकंड क्या होना चाहिए, देखिए बीएड और यहाँ पे और लगा है, ध्यान रखेंगे, बीएड और diploma in early childhood education और नर्सिंग जो है टीचर ट्रेनिंग कोर्स जो होते हैं, या बीएससी जो होता है फैमिली एंड कम्युनिटी साइंस। अगर आपने इन सब में से कुछ भी किया है, पहला तो करना ही है ग्रेजुएशन हो, दूसरे में बीएड आपने किया हो या तो डिप्लोमा हो आपके पास कुछ भी जो लिखा है। उसके बाद minimum two year teaching experience in primary और प्री प्राइमरी, आपके पास मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
ठीक है, एक्सपीरियंस मांगा है। उसके बाद बात करते हैं सैलरी की, इसमें भी फिक्स्ड है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, पच्चीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी। और इसके कार्यकाल की बात करें, ठीक है, तो उसमें क्या है आपका, कितने टाइम के लिए आप होंगे, इसमें भी वही है कि आपको जो है सिक्स मंथ के लिए पहले आपको रखा जाएगा, उसके बाद एक्सटेंड हो सकता है। इसमें ये नहीं है कि होगा ही, लेकिन ये मान के चलिए आप होता ही है, ठीक है, मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है। ऐसा नहीं छः मंथ में आपको कह दिया जाएगा आप, आपका टाइम हो गया है, आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा फिर आपको एक्सटेंड कर दिया जाएगा आपकी जो जॉब होगी उस पर। तो आपकी सैलरी पच्चीस हज़ार होगी और आपको सिक्स मंथ बाद एक्सटेंड मिल जाएगा कि आप और दिनों के लिए हो सकते हैं। और ये परमानेंट भी हो सकता है बाद में चल के, तो अभी तो फ़िलहाल यहाँ लिखा नहीं है। अगर आप लोग ये पूछना चाहेंगे कि कितनी सीटें हैं, तो मैंने पहले ही जैसा बताया, इन्होंने कोई सीट का जिक्र नहीं किया है कि कितनी सीटें हैं, ठीक है, ना ही नर्सिंग के लिए ना ही इसके लिए किया हुआ है, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों को आप देख लेंगे और जानने से पहले सारी चीज़ें क्वालिफिकेशन जितने भी मांगे हैं, आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, एक एक फ़ोटो कॉपी भी रखिएगा साथ में, ठीक है। एक सेट फ़ोटो कॉपीज़ में लिखा भी है फ़िलहाल, आप इसको डिटेल्स पढ़ लीजिएगा। लिखा है ना कि also with a set of photo copies, ठीक है। और आपके अट्ठाईस को है यूनिवर्सिटी जो गेस्ट हाउस है वहाँ पर ही आपका होगा। पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो रिसेंटली की होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हैं। और रिज्यूम ज़रूर से बनवा लें, ये सारी चीज़ें हैं। और अपने इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं अगर आप कहीं पर हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है। और देखिए यहाँ पर एक्सपीरियंस, अब आप ये पूछोगे कि यहाँ पर एक्सपीरियंस जो मांगा है प्राइमरी मांगा है और प्री प्राइमरी मांगा है, तो इन्होंने ऐसा नहीं लिखा है कि गवर्नमेंट से ही होना चाहिए, मतलब क्या आप फिक्स हैं, मतलब अगर आप कहीं पढ़ा रहे हैं गवर्नमेंट जॉब में है प्राइमरी में तभी आप जा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि अगर वहाँ कोई पढ़ा रहा होगा तो क्यों जाएगा वहाँ पे इस तरीके से छः महीने के लिए पढ़ाने, ठीक है। तो इस काफ़ी चीज़ें हैं इसमें। अगर आपके पास एक्सपीरियंस अगर आपके पास एक्सपीरियंस है कहीं भी का भी अगर बन सकता है, जैसे वहाँ पे आप जहाँ भी पढ़ा रहे होंगे वहाँ से बन जाता है, वहाँ के लेटर पैड पे प्रिंसिपल के द्वारा, तो जो भी चीज़ें आप कर सकते हैं एक बार, क्योंकि जब इसने इन्होंने कहा नहीं है तो हम तो यही मान के चलेंगे, और अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं, ठीक है। इसमें इतनी ही सारी जानकारी देनी थी। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में, नेक्स्ट वीडियो में उसको बता दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।